आपको क्या ध्यान रखना है? आपको ध्यान रखना है कि जो बंगाल के राज्यपाल उनका नाम है जगदीप धनखड़। ममता बनर्जी लगातार तीसरी बार मुख्यमंत्री बनी हुई हैं। चुनाव के बाद आपका राजनीतिक नज़रिए से देखा जाए तो हिंसा चल रही है, आपस में झड़पें चल रही, हिंसा का आपका रूप ले ले रही है। और इसी बीच आपका एससी आयोग भी आपका वहां पर जाना चाह रहा है, एससी आयोग अपना दौरा करना चाह रहा है और ममता बनर्जी ने बोला है कि एससी आयोग को कृपया अपना जो है दौरा रद्द करिए कोरोना प्रोटोकॉल को लेके। बस आपको यहाँ पर ध्यान रखना, ये जो एससी आयोग है, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग, इसकी वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? तो आपको ध्यान रखना है डॉक्टर अंजू बाला। डॉक्टर अंजू बाला ये राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष हैं। पहले आपका ये एमपी हुआ करती थी मिश्रिख से, और इस बार आपका फिलहाल आपका इनको टिकट नहीं मिला हुआ था, बट बाद में भी पिछले कुछ समय पहले इनको आपका राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया। तो भारत में इस समय जो एससी आयोग है, जो कि एक पूर्णतः आपका संवैधानिक रूप से आपका दर्जा प्राप्त आयोग है, जिसके अध्यक्ष को एक ऑलमोस्ट मंत्री के बराबर आपका सारे फैसिलिटीज़ मिलते हैं। तो ऐसे में डॉक्टर अंजू बाला आपका एससी आयोग की आपका अध्यक्ष है। अब बात करते हैं आपका अगली खबर पर आज की। ये सोढ़ी साहब आपका रविंदर सिंह सोढ़ी, इनका नाम ध्यान रखिएगा किससे रिलेटेड है, ये हॉकी से रिलेटेड थे, इनका निधन हो गया। तो ये हॉकी अंपायर भी आपका रहे हुए हैं। लखनऊ में आपका ये 1988 में इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हॉकी गोल्ड कप हुआ। ये नाम आपको याद रखना कि इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हॉकी गोल्ड, ये नाम ही आ जा रहा, इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय जो गोल्ड कप है किससे रिलेटेड है, ये हॉकी से रिलेटेड है। और ये जो आपका अंपायर और तकनीकी अधिकारी थे ये कौन थे? रविंदर सिंह सोढ़ी। 1952 में आपका आज ही के दिन, जी हाँ, यानी 13 मई को ही आपका 1952 में आज के ही दिन पर संसद का पहला सत्र शुरू हुआ। लोकसभा में जीवी मावलंकर को अंतरिम स्पीकर बनाया गया। तो आपको ये याद रखिएगा लोकसभा के प्रथम स्पीकर कौन थे? तो आपसे जब पूछा जाता है कि पहले स्पीकर कौन थे, who was the first speaker of our parliament, तो जीवी मावलंकर याद रखिएगा, इनको अंतरिम स्पीकर बनाया गया था, इंटरिम स्पीकर। तो कौन थे आपका ये जीवी मावलंकर को आपका याद रखेंगे, तमाम बच्चों को पता होगा, अगर नहीं पता है तो आपका याद रखेंगे जीवी मावलंकर लोकसभा के प्रथम स्पीकर, लेकिन ये परमानेंट नहीं थे, इंटरिम स्पीकर बनाया गया था, काम चलाओ। और <clears throat> इसके बाद बात करें तो पहला आपका जो संसद सत्र शुरू हुआ था वो 1952 में आज ही की डेट यानी 13 मई से शुरू हुआ था।
आगे बात कर लेते हैं वी चंद्रशेखर, एक और आपका खिलाड़ी, इनका याद रखिएगा अर्जुन अवार्डधारी थे, टेबल टेनिस खिलाड़ी हैं वी चंद्रशेखर, इनका भी निधन हुआ है। चेन्नई में आपका जन्मे थे, कॉमनवेल्थ गेम्स के आपका सेमीफाइनल तक पहुंचे थे, ठीक है। और इन्हीं का आपका जो शिष्य है वो जी साथियान है। तो ध्यान रखिएगा जो वी चंद्रशेखर हैं इनका संबंध आपका था टेबल टेनिस से, साथ ही साथ अर्जुन प्राइज जीता हुआ, और ये आपका जी साथियान के भी कोच रहे हुए हैं। नेक्स्ट बात करते हैं, आज ही के दिन आपका 13 मई को भारत ने दोबारा से दो परमाणु परीक्षण किए हुए थे। पहला मैंने आपको बताया था 11 मई को शक्ति प्रथम, इस ऑपरेशन को आपका डॉक्टर APJ Abdul Kalam के नेतृत्व में वैज्ञानिकों ने आपका अंजाम दिया हुआ था। अटल बिहारी वाजपेयी उस समय प्राइम मिनिस्टर थे। 1998 में राजस्थान के पोखरण में आपका ये परमाणु विस्फोट किए गए थे। पहली बार 11 मई को 3 परमाणु परीक्षण किए गए थे और बाद में 2 परमाणु परीक्षण आपका 13 मई को किए गए थे। तो आपको दो डेट आपका याद रखनी है, 11 मई और 13 मई। पहली बार 11 मई और दूसरी बार आपका 13 मई। 11 मई को 3 परमाणु परीक्षण हुए और 13 मई को 2, इस तरीके से कुल 5 परमाणु परीक्षण हुए हैं। और इन 5 परमाणु परीक्षणों के बाद भारत स्वतः अपने आप दुनिया की छठी न्यूक्लियर पावर बन गया। भारत ने ये जो परमाणु परीक्षण किए हुए हैं ये 1998 में किए हुए हैं, जबकि पहली बार भारत ने आपका जो परमाणु परीक्षण किया हुआ था 1974 में किया हुआ था और उस समय प्रधानमंत्री थी इंदिरा गांधी। अगली बात करते हैं आपका यहाँ पर 1956 में जो हमारे श्री श्री रविशंकर हैं, इनका आपका तमिलनाडु में जन्म हुआ था। हालांकि इनके बारे में आपको इतना नहीं याद रखना, सिर्फ आपका एक चीज आप ध्यान रखिएगा, इन्होंने आपका आर्ट ऑफ लिविंग की स्थापना की। ये सवाल आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। आर्ट ऑफ लिविंग के संस्थापक पूछे जाते रहते कौन है, तो आर्ट ऑफ लिविंग के संस्थापक हैं श्री श्री रविशंकर। और बहुत सारे देशों में, अराउंड 155 देशों में आपका ये जो है क्या है उपस्थित है। इनके जो शिष्य हैं वो बहुत मतलब IITian और बड़े बड़े आपका ना कॉर्पोरेट घरानों के लोग इनके शिष्य हैं। 1997 में international association of human values की भी स्थापना करी हुई है। तो दो चीजें ध्यान रखना, आर्ट ऑफ लिविंग के संस्थापक आपका है Shri Shri Ravishankar, international association of human values इसके भी संस्थापक हैं श्री श्री रविशंकर। 2009 में आपका फोर्ब्स पत्रिका ने इनको देश का 5वां सबसे प्रभावशाली व्यक्ति बताया। 2009 में हालांकि सोनिया गांधी आपका नंबर 1 पर थी। पद्म विभूषण से भी इनको नवाजा गया। तनाव और हिंसा मुक्त समाज की स्थापना का लक्ष्य लेकर काम कर रहे हैं, राइट।
तो ये चीज़ आपका ध्यान रखना है श्री श्री रविशंकर के बारे में। आर्ट ऑफ लिविंग और international association of human values, इन दोनों के आपका संस्थापक कौन है? ये आपका श्री श्री रविशंकर है। जन्म इनका हुआ है तमिलनाडु में। नेक्स्ट बात करते हैं, अभी कोलंबिया इस समय जो है बड़ा चर्चा में आ रहा है। कोलंबिया में क्या हुआ है, यहाँ पर प्रदर्शन चल रहे हैं महामारी के दौरान, कोविड-19 के टाइम पर इनइक्वालिटी और गरीबी को लेकर, और तमाम तरीके के आपस में इस समय आपका लोग प्रदर्शन कर रहे हैं, कहीं पर पुलिस से झड़प हो जा रही, तमाम लोग आपका मर रहे हैं और लापता हो जा रहे हैं, राइट। तो कोलंबिया के बारे में क्या ध्यान रखना है, कोलंबिया कहाँ पर है, कौन से महाद्वीप में आता है? कोलंबिया दक्षिण अमेरिकी महाद्वीप में आता है, साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट में आने वाला देश है कोलंबिया। अब कोलंबिया के बारे में दो चीजें और ध्यान रखिएगा, इसकी राजधानी और इसकी मुद्रा। तो कोलंबिया की जो राजधानी है वो है आपका बोगोटा, BOGOTA, okay. ये इसकी क्या है, कैपिटल है यानी राजधानी। और कोलंबिया की करेंसी बहुत पूछी जाती रहती है, तो कोलंबिया की करेंसी यानी मुद्रा आपका क्या है, तो वो है आपका पेसो, PESO, peso या पीसो हम लोग बोलते हैं। तो कोलंबिया की मुद्रा का नाम क्या है, कोलंबिया की जो मुद्रा है उसका नाम है पीसो। और याद रखिएगा पीसो सिर्फ कोलंबिया की मुद्रा नहीं है, पीसो कई देशों की मुद्राओं का नाम है। जैसे मैक्सिको की बात की जाए जो कि नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट में आता है, उत्तरी अमेरिका में आता है, तो मैक्सिको की मुद्रा का भी नाम पीसो है। लेकिन जब मैक्सिको की बात करेंगे तो मैक्सिकन पीसो हो जाएगा, जब कोलंबिया की बात करेंगे तो कोलंबियन पीसो हो जाएगा। जैसे डॉलर, डॉलर कई देशों की मुद्राओं का नाम है। अमेरिका की यूएस डॉलर, राइट, ऑस्ट्रेलिया की ऑस्ट्रेलियन डॉलर, सिंगापुर की सिंगापुरियन डॉलर। तो इस तरीके ध्यान रखना है कि कोलंबिया जो कि दक्षिण अमेरिकी महाद्वीप में आता है, फुटबॉल वगैरह के लिए बहुत ही फेमस है आपका कंट्री ये। इसकी कैपिटल है आपका बोगोटा और साथ साथ में इसकी करेंसी क्या है, पेसो। अब बात कर लेते हैं आपका 15 मई आने वाला है, खासतौर पर आपका 15 मई को एक दिवस मनाया जाएगा और वो होगा आपका विश्व परिवार दिवस, राइट। कोविड-19 के टाइम पर आपको परिवार का महत्व समझ में आ चुका है, तो 15 मई को हम लोग आपका मनाएंगे विश्व परिवार दिवस, राइट। तो <clears throat> एक श्रीमद् भगवत गीता से आपका मिला हुआ है हमें, काफ़ी अच्छा है ये आपका ज्ञान कि कोई भी दुख संसार में इतना बड़ा नहीं जिसका उपाय ना हो। यदि मनुष्य जल्दी ये हार स्वीकार ना करके अपनी तरफ से प्रयत्न करे तो दुखों पर आसानी से विजय प्राप्त कर लेता है। आज की बात करते हैं फिलिस्तीन और इजराइल में भी आप समझ रहे हो कि किस तरीके से आपका जंग तेज चल रही है। तो फिलिस्तीन और इजराइल दोनों आपका आपस में इस समय एक दूसरे के ऊपर ताबड़तोड़ हवाई हमले कर रहे हैं। अब यहाँ पर आपको एक दो चीजें आपका समझनी है। इजराइल की राजधानी क्या है? तो इजराइल की पहले राजधानी क्या हुआ करती थी? पहले इजराइल की राजधानी तेल अवीव हुआ करती थी, लेकिन इजराइल ने अपनी राजधानी बदल दी और इजराइल की राजधानी वर्तमान में क्या हो गई, यरूशलेम हो गई। तो यही यरूशलेम जो आपका झगड़े की जड़ है। तीन तीन अलग अलग धर्मों की आपका ये जन्मस्थली मानी जा रही है। तो यरूशलेम में आपका यहाँ पर ध्यान रखिएगा, इजराइल ने अपनी राजधानी तेल अवीव से आपका बदल के यरूशलेम करी। हालांकि बहुत सारे देशों ने अभी मान्यता नहीं दी हुई है इसको, लेकिन ऑफिशियली आपका यरूशलेम अब आपका इजराइल की राजधानी है। इजराइल के और आपका मेन शहर आपका याद रखने तो आपका याद रखिएगा तेल अवीव, बेशरबा, एस्केलोन और अशदोद, ये इजराइल के आपका और आपका मेन शहर है। तमाम आपका यहाँ पर रॉकेट्स दागे जा रहे हैं, लेकिन इजराइल के पास आपका अपना एयर डिफेंस सिस्टम है। जैसे भारत रशिया से S-400 air defence system ले रहा है, वैसे यहाँ पर इजराइल के पास अपना एयर डिफेंस सिस्टम है जिसका नाम है आयरन डोम डिफेंस सिस्टम। तो ये याद रखेंगे, आयरन डोम डिफेंस सिस्टम ये इजराइल का अपना एयर डिफेंस सिस्टम है। तो जो भी रॉकेट आपका दागे जाते हैं उनको वो हवा में ही मार गिराता है। तो फिलहाल आपका ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है, ओके। और संयुक्त राष्ट्र में भारत के जो स्थायी प्रतिनिधि है जिनका नाम है TS Tirumurti, इन्होंने आपका ट्वीट किया और जो यरूशलेम में आपका घटनाएं हो रही हैं, खासतौर पर आपका गाजा से जो रॉकेट वगैरह दागे जा रहे हैं, उनकी उन्होंने निंदा की। तो TS मूर्ति इस समय भारत की स्थायी प्रतिनिधि हैं, इस समय परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव है यूएन में इंडिया की तरफ से, राइट। आगे बात कर लेते हैं, आपका आज का जो विचार है वो ये कि कोई भी लक्ष्य मनुष्य के साथ से बड़ा नहीं होता। तो आप लक्ष्य अपना पहले निर्धारित करिए, तो लक्ष्य निर्धारित कर लोगे तो आधी चीज़ें आपका अपने आप सॉल्व हो जाती। कहा जाता ना, well begin is half done. तो